श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। मोहिनी परी साधना, बहुत लोग बहुत तरह से मोहिनी की सिद्धि करते हैं, उसी में एक विधान है मोहिनी परी साधना का। मोहिनी परी साधना एक नॉर्मल मोहिनी विधि या फिर मोहिनी यक्षिणी और मतलब जितने भी और मोहिनियों का वर्णन है तंत्र में, उससे अलग होता है। मोहिनी परी साधना करके आप पूरे विश्व को मोहते हैं, मतलब आपके सामने जो बैठ जाएगा वो आपके बाहर नहीं जा सकता है। तो देखिए, परी साधना खुद में एक बहुत ही विचित्र साधना होती है। जब आप <clears throat> माँ भगवती का, महादेव का, Bhairava का या किसी भी देवता का आप जब आवाहन करते हैं, जब साधना करते हैं, तो वो एक हायर एंटिटी है जो आपके ऊपर अपना कृपा बरसाते रहता है, ठीक है। लेकिन जब आप ऐसी एंटिटी का साधना करते हैं, जैसे मैंने पहले यक्षिणी साधना में भी बताया है, तो आप उसको अपने उपयोग के लिए रखते हो, ठीक है। तो किसी भी अगर आप उपयोग के लिए किसी वस्तु को रखोगे तो उसका एक रिटेलिएशन होगा और वो भी आपसे कुछ ना कुछ भोग की अपेक्षा रखेगी। तो कोई भी परी साधना करो, यक्षिणी साधना करो, वीर साधना करो, तो ये समझ के रखना है कि उसको मतलब हमेशा आपको भोग देते रहना होगा। तो जो मोहिनी साधना है, अभी मैं मोहिनी साधना दे रहा हूँ क्योंकि अभी नवरात्र है, नौ दिन में आप लोगों का सिद्ध हो जाएगा मोहिनी परी साधना। इसके अलावा अगर अभी आप लोग नहीं कर पाइएगा, जो नवरात्र आ रहा है उसमें नहीं कर पाते हैं, तो फिर मई में मुझे लगता है कि मोहिनी परी एकादशी होता है, <clears throat> तो उस समय आप शुरू करिएगा। तो अभी जैसे नवरात्र में नौ दिन करना होता है, उस समय आपको ग्यारह दिन इसी जाप को करना होगा। ज़रूरत क्या क्या होता है इस जाप में, तो इस जाप में आपको मोहिनी साधना जब आप करते हैं तो ईस्ट इसके विष्णु होंगे, तो एक विष्णु की आपके पास तस्वीर होनी चाहिए और एक तस्वीर होनी चाहिए माँ भगवती जगदम्बिके का, ठीक है। तो नवरात्र में ऐसे भी पूजा करेंगे तो माँ भगवती का आप तस्वीर रखेंगे ही। तो पहले जो भी पूजा विधि है, पूजन विधि से विष्णु जी का और माँ भगवती का पूजा करें। रोज जितनी चीज़ें चढ़ानी होती हैं रोज चढ़ाएं, जो मैंने पहले अपने वीडियो में बताया है। तो माँ भगवती का पहले पूजा कर लें। मतलब सबसे शुरू जो होता है वो गुरु के पूजा से होता है। गुरु के बाद गणेश का पूजा, गणेश के बाद Bhairava का पूजा, Bhairava के बाद आप विष्णु का पूजा करें, विष्णु के बाद माँ भगवती देवी दुर्गा का पूजा करें और उसके बाद आज्ञा लेकर के इस जाप को करें। इस जाप को 1100 पर डे करना है, पूरा मिला के कम से कम 7100 इस जाप को करना चाहिए। 11 दिन में अगर कर रहे हैं तो 11 दिन में उसको बांट ले, और अगर आप 9 दिन में कर रहे हैं तो 9 दिन में उसको बांट ले, लेकिन 7000 से ऊपर आपका जाप होना चाहिए पूरे 11 दिन में, ठीक है। अभी क्या है कि जब आप जाप पूरा कर लेंगे तो दसवें दिन, दशमी के दिन आप सिर्फ मधु से हवन करेंगे इसी मंत्र का, इसमें स्वाहा लगा करके। तो मंत्र मैं आप लोगों के लिए 3 बार पढ़ दे रहा हूँ, आप मंत्र सुन लें। जाग मोहिनी जोग मोहिनी, देख नगर के रूप मोहिनी, आवे आधी रात, दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग क्लिंग हुम फट। फिर से सुनिए। जाग मोहिनी जोग मोहिनी, देख नगर की रूप मोहिनी, आवे आधी रात, दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग क्लिंग हुम फट। देखिए यहाँ पे बीज क्लिंग है, क्लिंग, और साबर मंत्र है तो अपने बिहारी भाषा में है। <clears throat> जाग मोहिनी जोग मोहिनी, देख नगर की रूप मोहिनी, आवे आधी रात, दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग क्लिंग हुम फट। इस मंत्र को अगर आप सिद्ध कर लेते हैं तो आप में आपकी मोहिनी सिद्ध हो जाएगी। मतलब विश्व का कुछ भी आप <clears throat> मतलब किसी, जैसे आप अगर कहीं जा रहे हैं तो आप, आपको लगता है वो काम नहीं होगा, कोई व्यक्ति आपसे बिल्कुल विरोध में है, हम्म, तो उनके सामने आप बैठ जाइए और बस मन में ये जाप करते रहिएगा, या फिर घुसने से पहले ही 11 बार जाप कर लीजिएगा, तो जो बिल्कुल ही अपोजिट आपका माहौल है वो आपके फेवर में हो जाएगा। जैसे किसी व्यक्ति से आपको काम निकालना है, आप जा करके उनके सामने बैठ गए, आप जैसे सामने बैठे उनकी तरफ देखकर बस मन में ये जाप करते रहना है, दुहाई मोहिनी परिया के क्लिंग क्लिंग पट, मतलब पूरा मंत्र। और आप देखिएगा कि जो बिल्कुल ही नेगेटिव व्यक्ति भी होगा ना, वो बिल्कुल पॉजिटिव हो जाएगा आपके लिए। <clears throat> ठीक है, तो इतना ही आज के लिए। मोहिनी परी साधना इतना ही है, बहुत ही सिंपल है। 10 दिन जाप, 9 दिन जाप करो, 10वें दिन आप हवन कर लो। और इसके बाद मैं मोहिनी यक्षिणी की भी साधना आप लोगों को दूंगा, लेकिन उसको करने का भी समय नहीं आया है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि साधनाएं ऐसे ही दूँ जो कि आप इमीडिएट में कर सको या 10-15 दिन में कर सको। तो मोहिनी परी साधना करो और उसके बाद इसका क्या आप लोगों को अनुभव होता है मुझे ज़रूर बताना। इसके अलावा कल मैं एक यक्षिणी साधना दूंगा, बहुत उपयोगी यक्षिणी की साधना है उद्यमेश्वर तंत्र से। आप लोगों का बहुत उससे, आप लोगों को बहुत उससे लाभ होगा। आप लोगों को अगर मेरी मेरी किताब खरीदनी है तो हैंडबुक ऑफ पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर मिलता है अमेज़न पे, फ्लिपकार्ट पे, पूरे दुनिया में आप जहाँ जाइएगा आपको ये किताब मिल जाएगी। मुझसे डायरेक्ट अगर बात करना है तो call me for app download कर लीजिए, उसमें आप रुद्रनाथ सर्च कीजिएगा। रुद्रनाथ सर्च करके वहाँ पे कॉल कॉलिंग ऑप्शन रहता है, आप मुझे कॉल करके मुझसे बात कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत इमरजेंसी हो तो बात, तो nine four three one one eight eight five eight five ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप मैसेज छोड़ दीजिएगा। अगर मुझे लगेगा ज़रूरत है तो मैं आपको रिप्लाई करूँगा। आप सभी को Alakh Aadesh, आदेश आदेश।